हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. मेरा नाम Vishwas aithal है। आई होप आप सब बढ़िया होंगे। चलो आज का प्रॉब्लम हम सॉल्व करते हैं geeks for geeks. प्रॉब्लम का नाम है intersection point in Y shaped linked list. तो ये problem Flipkart, Amazon, Microsoft, Snapdeal, Visa, Make My Trip और गोल्डन स्नैक और अडोबी में पूछा गया था। तो वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है, तो समझते हैं प्रॉब्लम। ये प्रॉब्लम मीडियम है। तो प्रॉब्लम बताना चाहता है कि given two singular linked list of size N and M, तो हमें दो लिंक लिस्ट दिया हुआ है कि उसका साइज है एन और M. Write a program to get the point where two link list interact intersect each other. Okay, तो हमें दो लिंक लिस्ट दिया हुआ है। स्टार्टिंग uh, यहाँ पर होगा थ्री सिक्स नाइन और बाने कॉमन होगा और टेन के बाद कॉमन होगा। ओके, तो हमें क्या दिया हुआ है, टू लिंक लिस्ट हो, एक वन लिंक लिस्ट और टू लिंक लिस्ट। ओके, तो हमें क्या, हमें क्या ढूंढना है, हमें जहाँ जो पॉइंट है अभी हमें क्या ढूंढना है, जो पॉइंट है उस इंटरेस्ट जो दोनों, दोनों लिंक लिस्ट एक पॉइंट पे मीट होता है वो हमें ढूंढना है। ओके, जो इस केस में है वाई। यहाँ पर देखो, यहाँ पर वाई शेप लिंक लिस्ट लिखा हुआ है। वाई शेप क्यों लिखा है देखो, आपको एक बताता है क्यों। देखो ए क्या बनेगा, एक ऐसा बनेगा और ए ऐसा बनेगा। तो हम ये बोल सकते हैं कि ए वाई जैसा दिखता है, इसलिए इसको बोलते हैं Y shaped linked list. Okay, तो अभी क्या ढूंढना है हमें, जो दोनों इंटरेक्शन होगा वो ढूंढना पड़ेगा। ओके, चलो कोड करते हैं, बहुत इजी है। तो कोड करके देखते हैं। यहाँ पर पहले हम क्या ढूंढेंगे, इन दोनों का लेंथ ढूंढेंगे, इसका लेंथ कितना है और इसका लेंथ कितना है। ओके, पहले हम क्या ढूंढेंगे, इस दोनों का लेंथ ढूंढेंगे। पहले हम int n equal to zero बोलेंगे और int m equal to zero बोलेंगे। ओके, हमने ले लिया। अभी एक हम एक रिप्लेसमेंट हेड वन और हेड टू को करेंगे, क्योंकि हमें वही पॉइंट चाहिए बाने, तो इसलिए हमें हेड वन और हेड वन हेड टू लेंगे और हम लेंथ ढूंढेंगे एन और एम का। मैं क्या बोलना चाहता हूँ कि मुझे इसका लेंथ चाहिए, ये लिंक लिस्ट वन है, मुझे इसका लेंथ चाहिए, और लिंक लिस्ट टू है तो मुझे इसका लेंथ चाहिए। ओके, तो पहला हम वो करेंगे। पहला हम क्या करेंगे, एक टेम्पोरेरी हेड वन और हेड टू करेंगे। तो हम बोलेंगे इसका नाम एच वन देंगे, जो होगा हेड वन को असाइन करेंगे, और एक नोड होगा जो हेड टू एच टू बोलेंगे और उसको करेंगे हेड टू। ओके, देखो इस लिंक लिस्ट में हाइट स्टार्ट यहाँ से होगा, सोचो स्टार्ट होगा हमारा लिंक लिस्ट स्टार्ट होगा यहाँ से, तो हमें क्या करना है, इधर तक इसका इधर तक ढूंढना होगा। तो इसका नेक्स्ट क्या होगा सिक्स, इसका नेक्स्ट क्या होगा नाइन, इसका नेक्स्ट क्या होगा फिफ्टीन, और इसका नेक्स्ट क्या होगा थर्टी, और लास्ट में क्या होगा, लास्ट में क्या होगा, किसका भी नहीं होगा, उसको होगा नल। तो हमें क्या ढूंढना, अब, अब, अब जब हम नल मिलेगा तब हम लिंक लिस्ट को स्टॉप करेंगे। तो जब हम स्टॉप करेंगे तो क्या मिलेगा, इसका हमको लेंथ मिलेगा। ओके, तो क्या करेंगे, while head one is equal to null is not equal to null, तब तक आप इसको रन करते जाओ। ओके, जब तक आप उसको रन करके जाओ। तो हम क्या करेंगे, एन प्लस प्लस करेंगे। ओके, अभी हमें और एक, अभी हम थ्री से सिक्स आने के लिए हम एक फॉर्मूला यूज करेंगे जो होगा नेक्स्ट। ओके, देखो यहाँ पर भी बता दिया है कि एक हमने नोड क्रिएट किया, अगर हमें और एक, अ, डेटा मतलब थ्री से सिक्स आना पड़ेगा तो हमें क्या करना पड़ेगा, नेक्स्ट दबाना पड़ेगा। तो H one is equal to H one dot next, simple. तो अभी हमने इसका लेंथ ढूंढ लिया है, किसका लेंथ ढूंढ लिया है, एच वन का लेंथ, हेड वन का लेंथ ढूंढ लिया। अभी क्या करना है, वैसे ही हेड टू का लेंथ ढूंढेंगे, अभी वैसे ही हम हेड टू का लेंथ ढूंढेंगे। So while H two is not equal to null, तब तक रन करना आप जब तक H two equal to null होगा। ओके, एम प्लस प्लस करेंगे और H two is equal to H two dot next. I hope इधर तक समझ गए होगे। हम सिंपली क्या कर रहे हैं यहाँ पर, हम सिंपली इसका, हम सिंपली इसका लेंथ ढूंढ रहे हैं बस। मैं क्यों ढूंढना चाहता हूँ बताता हूँ अभी। ओके, हमने अभी क्या किया, सिर्फ लेंथ ढूंढा यहाँ पर। ओके, तो, तो सोचो अगर इस दोनों का लेंथ, अगर मैं ये यहाँ पर हेड है, यहाँ पर है हेड और यहाँ पर क्या है, देखो पहला रब करता हूँ और अल्गोरिथम बताता हूँ। तो यहाँ पर है हेड वन और यहाँ पर है हेड टू। सोचो तो मुझे इंटरेक्ट इधर इसके अगर देखो अभी इसमें एन का, एन का वैल्यू क्या है, एन का वैल्यू सबसे बड़ा है और इसका वैल्यू कितना है, इसका वैल्यू कम है थोड़ा एन से। तो अभी हमें इंटरेक्शन ढूंढना होगा इन दोनों के, इन, इन दोनों के मिडल यहाँ पर, यहाँ, यहाँ पर इंटरेक्शन मतलब, आ, इंटरसेक्शन ढूंढना होगा यहाँ पर। अभी हमें इंटरसेक्शन इसका ढूंढना होगा तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर एन है ना, इसको हम यहाँ पर लेके आएंगे। अब मैं फिर से बोलना चाहता हूँ, मैं क्या करना चाहता हूँ यहाँ पर, हम क्या करेंगे अभी, यहाँ पर एन है, अब सोचो एन का लेंथ कितना है, one two three four five. तो एन का लेंथ है फाइव और एम का लेंथ कितना है, वन टू थ्री, एम का लेंथ है थ्री। तो मैं क्या करूँगा, अभी हमने लेंथ ढूंढा ना, तो अभी हम क्या करेंगे, आ, अभी इस, इसका और इसका गैप कितना है, इसका और इसका गैप कितना है, अगर हम एन माइनस एम करेंगे तो हमें कितना मिलेगा, टू मिलेगा। तो हम क्या करेंगे, इस एन को है ना, यहाँ पर हेड वन है ना, तो हम इसको दो बार आगे लेके आएंगे, इसको हम दो बार आगे लेके आएंगे। ओके, हम इसको दो बार आगे लेके आने के बाद बाद में क्या करेंगे, जब तक ये दोनों इक्वल नहीं होगा तब तक हम इसको रन करेंगे। इतना ही है फॉर्मूला, इतना ही लॉजिक है और कुछ नहीं, यही लॉजिक है। तो अभी हम क्या करेंगे, हम अगर पहला क्या देखेंगे कि कौन सा बड़ा है, अगर ए बड़ा है तो इसको माइनस नीचे जाएंगे, ओके, इसको छोटा करेंगे। अगर ए बड़ा है, इस केस में ए बड़ा है तो हमने इसको छोटा किया, और सम केस में ए बड़ा होगा तो हम इसको छोटा करेंगे। ओके, सिंपली यही कर रहे हैं हम। इफ, इफ एम, सोचो हम इसका कंडीशन ले लेंगे, N is more than M, तो अभी क्या करना है हमें, हमें हेड वन को इधर तक लेके आना है। कितना बार लेके आना है, कितना बार लेके आना है, Y, Y N is equal to equal to M. जब तक इस दोनों का लेंथ सेम नहीं होगा तब तक हमें इसको लेके आना है। तो मैं क्या करना चाहता हूँ अभी सोचो, अभी इस केस में, इस केस में एन क्या है, एन है फाइव और इस केस में एम क्या है, एम है थ्री। तो हम क्या करेंगे, दो बार माइनस करेंगे। अभी एन क्या होगा, अभी एक बार माइनस किया तो एन क्या हुआ, एन इक्वल टू फोर हुआ, जो अभी सिक्स को रिप्रेजेंट करेगा। अभी फिर से हम करेंगे minus, N equal to three हुआ, अभी दोनों लोग इक्वल हुआ। तो हम यहाँ पर स्टॉप करेंगे। आई होप समझ गए होगे आप। ओके, तो हम क्या करेंगे अभी, एन को, एन बड़ा है इस केस में, इस केस में एन बड़ा है तो हम क्या करेंगे, एन माइनस माइनस करेंगे और जो मेन हेड है ना, जो मेन हेड है ना, उसको क्या करेंगे हम, उसको क्या करेंगे हम, उसको नेक्स्ट नीचे, इसको नीचे नीचे जाते रहेंगे। ओके, अगर वो केस नहीं होगा, अगर एम बड़ा है उससे, तो तब तक करना है जब तक n is equal to M. हमें क्या करना है, हमें सिर्फ इस दोनों को एक ही साथ लेके आना है बस। तो इस केस में अभी एम बड़ा है, इस केस में एल्स लगाया, इस केस में एम बड़ा है, तो हमें क्या करना है, एम माइनस माइनस करना है। ओके, माने यहाँ पर क्या करना है, हेड टू को हम हेड टू को क्या करेंगे हम, नेक्स्ट नेक्स्ट करते रहेंगे। ओके, ओके हो गया ए, आ, ये इधर तक हो गया। हमने अब तक क्या किया है, अभी क्या किया, अभी हमारा न्यू लिंक लिस्ट क्या बनेगा, अभी हमारा लिंक लिस्ट क्या बनेगा, अभी न्यू लिंक लिस्ट, अभी हमारा लिंक लिस्ट क्या बनेगा, नाइन और टेन इज पॉइंटिंग हियर और ए थर्टी। ए अभी ए लिंक लिस्ट है ना, ए लिंक लिस्ट होके अभी ए लिंक लिस्ट बना। यहाँ पर हेड वन है, यहाँ पर है हेड टू, ओके, यहाँ पर है हेड टू। तो हम दोनों को साथ को ले गया। तो अभी क्या करना है हमें, हमें जब तक रन करना पड़ेगा जब तक ए वैल्यू सेम नहीं होगा, जब तक ए एड्रेस या फिर लिंक लिस्ट का एड्रेस दोनों सेम नहीं होगा तब तक हम उसको रन करते रहेंगे। तो हम उसके लिए कौन सा मेथड अच्छा है, वाइल, वाइल हेड वन, जो हेड वन है अभी इज नॉट, इसका ऑपोजिट लिखना पड़ेगा, इक्वल टू हेड टू, तब तक आप हेड वन और हेड टू को नेक्स्ट करते करते जाओ। तब तक हम क्या करेंगे, हेड वन और हेड टू को हम नेक्स्ट करते करते जाएँगे। इस केस में हम इसको नेक्स्ट करके बाद हमें क्या मिला, फिफ्टीन मिला। इसको भी नेक्स्ट करके हम फिफ्टीन मिला, तो इस केस में दोनों सेम है, तो हम उसको फिफ्टीन को अभी रिटर्न करेंगे। क्या करेंगे अभी, अभी हम रिटर्न दोनों को ले सकते हैं, एच वन लोग ले सकते हैं, एच टू को भी ले सकते हैं। तो अभी एच वन को ही ले लेंगे, अच्छा है, हेड वन डॉट, तो यहाँ पर वैल्यू है क्या, डेटा है, देखते हैं यहाँ पर अभी डेटा है। तो अभी क्या करेंगे हम, डेटा को आउटपुट देंगे। डेटा मतलब जो वैल्यू है इसके अंदर। तो कंपाइल करके देखते हैं कि कोई एरर मिलता है क्या नहीं मिलता है। हम्म, और इस केस में क्या करना है हमें, n should not be, n should not be equal to, sorry sorry, इस केस में हमें कंपाइल करके देखते हैं फिर से। टाइम एरर मिलता था अभी, हम्म, या अभी रन हो रहा है। क्या इसमें क्या किया था हम, इक्वल इक्वल टू किया, हमें ऑपोजिट करना था, it's not equal to not equal to. तो हमें जो आउटपुट चाहिए था वो आउटपुट हमें मिल चुका है। तो अभी क्या करेंगे हम, सबमिट करके देखते हैं कि टाइम एरर मिलता है क्या नहीं मिलता। अगर मिलेंगे तो कोई और मेथड यूज़ करेंगे। तो इस केस में हमें नहीं मिला। ओके, आई होप आप समझ गए होगे हर एक लाइन इस कोड में हमने क्या क्या यूज़ किया और क्यों यूज़ किया। अगर आपको फिर से, अगर आपको डाउट है इस कोड में तो आप प्लीज़ कमेंट करना, हम आपको ज़रूर हेल्प करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना, subscribe करना और कमेंट करना और कोडिंग करते रहना। मिलते रहेंगे, चलो बाय।